नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CHS Study Capital के इस यूट्यूब चैनल पर। आप सभी इंतजार कर रहे होंगे कि आपका सर आंसर की कब आएगा। आप ऑफिशियल आंसर की का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं आपकी जो आंसर की है वो दो तीन स्टेप में आने वाली है। मैं सब कुछ बताऊंगा क्लियर करके आपको पूरी की पूरी वीडियो में स्पष्ट तौर पे बताऊंगा, लेकिन अगर वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं बताना चाहूंगा, अगर आप इस परिवार के साथ में नए हैं, CHS Study Capital का कोई पहला वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हर एक अपडेट आपको सही समय पर और सटीक एनालिसिस करके हम पहुंचाते हैं और साथ में सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन भी कराते हैं। आपको हर एक सब्जेक्ट की, हर एक क्लास की डिटेल जो आंसर की है हमारे एक्सपर्ट टीचर्स बता चुके हैं। आपको लाइव क्लास में आप देखेंगे जाके लाइव में तो आपको आंसर की वहां पे मिल जाएगी। आप वहां से मिलान किए होंगे। I wish अगर आपने नहीं मिलान किया हुआ तो जाके अभी भी मिलान कर सकते हैं, मैच कर सकते हैं आपने कौन से क्वेश्चन के कौन से आंसर किए हुए हैं और कौन सा सही आंसर है। मैच करने के बाद आपको जो भी क्वेश्चन में, यानी कि मान लीजिए आपके 80 क्वेश्चन सही हैं तो आपको इंटू थ्री करना है और आपके मार्क्स आपको पता चल जाएंगे। लेकिन आपके अंदर एक संशय जरूर रहता है कि सर BHU का कौन सा आंसर है, उस किस तरीके से उन्होंने आंसर किस सेट किया हुआ है, ऑफिशियल तौर पर किस तरीके से मिलान कर लें कि मुझे लग जाए कि हाँ मेरे इतने क्वेश्चन सही हैं, क्योंकि कई बच्चे परेशान है, कह रहे हैं सर मेरा सिक्सटी सही है, मेरा सेवेंटी सही है, मेरा एटी सही है। तो ये सब कंफ्यूजन जो अभी है आपके अंदर कि 80 से 50 के बीच में सही है, 80 से 85 के बीच में सही है, तो वो सब आपका क्लियर हो जाता है आंसर की मिलाने के बाद में। तो हम बात करते हैं आपकी आंसर की कब आएगी। चलिए बताते हैं आपको। पहले चीज तो मैं बता दूं, आंसर की जो आती है वो आपकी सबसे पहले आता है प्रोविजनल आंसर की आता है। प्रोविजनल आंसर की को मतलब ये कह कि आप प्रोविजन यानी कि आप पहले ही एक बार सुनिश्चित कर लीजिए इस आंसर की आपकी सही है कि नहीं, आपको पहले भेजता है जो भी आंसर्स होते हैं BHU के वो करके। उसके बाद आपके पास में मौका होता है दो दिन का, 16 और 17 मई को आपके पास में मौका होता है चैलेंज करने का प्रोविजनल आंसर की पे। मान लीजिए आपके क्वेश्चन सही है, आपने सही आंसर किया है, लेकिन BHU ने गलत दिखा दिया कि भाई ये ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा, आप कह रहे हैं कि ऑप्शन नंबर वन सही होगा, तो आप उस केस में चैलेंज कर सकते हैं अपने आंसर को। और चैलेंज करने का प्रोसेस क्या है स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा, लेकिन इसमें आपको लगते हैं सौ रुपए, ठीक है। अगर आपको एक क्वेश्चन के लिए चैलेंज करना है तो सौ रुपए लगेंगे, दो क्वेश्चन के लिए चैलेंज करना है तो दो सौ रुपए लगेंगे। तो इस तरीके से आप चैलेंज कर सकते हैं। क्यों? लास्ट मोमेंट पे बच्चे के अगर 82 मार्क्स सही हैं, 82 क्वेश्चन सही हैं और उसके सिलेक्शन के चांसेस बन रहे हैं, एक दो क्वेश्चन में ही लफड़ा हो सकता है, इस वजह से बच्चे क्लेम करते हैं, ठीक है। तो आप आंसर की को देख लीजिएगा, मिलान कर लीजिएगा, और अगर आपको लगता है कि आपकी फेयर चीज़ें नहीं हुई हैं तो आप उन पर चैलेंज करिएगा। Then जो आपकी Final Answer Key आएगी, Final Answer Key में आपके पास में आपको सटीक आ, जो भी आपने क्लेम किया हुआ है उसको अगर आपने जो भी सही प्रूफ दिए होंगे BHU को कि भाई आ, ये मेरा प्रूफ है, ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये चीज़ें होती हैं, ऐसा ही एक्चुअल में इस ऑप्शन नंबर वन सही है, तो आपका वो सही माना जाता है और उस केस में आपका Final Answer Key आता है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर कोई एक बच्चा क्लेम करता है तो उस बच्चे के थ्रू पूरे जितने भी बच्चे रहते हैं ओवरऑल सब बच्चों का भला हो जाता है, सबके आंसर में इंक्रीमेंट होता है। तो ये चीज़ रही आपकी Final Answer Key आएगी 25 मई को। उसके बाद 16-17 के बाद में आपका एक हफ्ते का गैप रहता है, उस गैप के बाद में आपकी आंसर की रिलीज की जाती है, ठीक है। अब 25 को आंसर की आने के बाद आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस रहता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है एक वीडियो में, मैंने इसका आई बटन पे मैं वीडियो की लिंक दे दे रहा हूं, आप जाके देख लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। लेकिन वीडियो को मैं समाप्त करूं उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि CHS 2025 की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अगर आपके कोई छोटे भाई बहन हैं, सजेस्ट करिए उनको प्रिपरेशन के लिए आप हमारा ऐप CHS JNV Capital download करा दीजिए बच्चे को। और साथ में अगर कोई भी समस्या आती है तो हमारे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं seven three five five three three nine one nine seven. और अगर आप ऑफलाइन प्रिपरेशन करना चाहते हैं क्लास इलेवेंथ एकेडमिक्स की, क्लास ट्वेल्थ एकेडमिक्स की, या सीएचएस के फाउंडेशन की तैयारी करना चाहते हैं, आईआईटी जेईई की फाउंडेशन करना चाहते हैं, हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के फाउंडेशन की तैयारी यानी कि इलेवेंथ ट्वेल्थ से ही हम लोग कराते हैं, क्योंकि एकेडमिक्स कम एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन होती है CHS Study Capital के ऑफलाइन सेंटर पे। भाई बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि अभी मैं Study Capital पे पढ़ रहा हूँ, सॉरी मैं अभी करंटली बोर्ड के एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं, लेकिन मेरा विजन है कि मैं एंट्रेंस एग्जाम की भी तैयारी करूं। तो आपको किस तरीके से एंट्रेंस एग्जाम में बैठना है, उसका एमसीक्यूज प्रैक्टिस करनी है, उनके न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, वो सब सिखाया जाता है हमारे एकेडमिक सेंटर पे। तो आप आके हमारे आ, सेंटर पे आप अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं, ज्वाइन हो सकते हैं। फिलहाल एक महत्वपूर्ण सूचना, 15 मई को होने वाला है बिग अनाउंसमेंट, यानी कि एक बड़ा सरप्राइज आप सभी के लिए, तो जरूर जुड़े रहिएगा 15 मई को लाइव क्लास में। मैं आपको लाइव शेड्यूल दिख जाएगा, उस पर जाके आप लाइव कर लीजिएगा, रिमाइंडर ऑन कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।